अस्सलाम दोस्तों, यदि आप कुवैत में रहते हो और कुवैत की अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन दोस्तों आपको हमेशा फ्री में मिलती रहे। तो साथियों, आज की खबर दोस्तों जो कुवैत से आ रही है, एक तो साथियों आ रही है जिनकी साठ साल उम्र हो गई है, उनके बारे में कोई एक एक नई अपडेट आई हुई है। वो एयरपोर्ट डीसीए की तरफ से एक मीटिंग की गई, उसके लेकर एक खबर आ रही है। और वफरा में दोस्तों काफ़ी ज़्यादा एक घटना घटी है, मतलब भीड़ भाड़ ज़्यादा हो रही है, इसके बारे में कुछ एक खबर आ रही है। तो वीडियो मेरे साथ बने रहिएगा, क्योंकि दोस्तों यदि आप कुवैत में हो या फिर कुवैत जाने वाले हो या फिर कुवैत में आपको जो जानने वाला है तो आपके लिए जानना दोस्तों ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए साथियों वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं पहली खबर वहाँ से क्या आ रही है। तो सबसे पहले दोस्तों खबर की बात करते हैं कि जिनकी उम्र वहाँ पे साठ साल या फिर साठ साल से ज़्यादा हो चुका है, <clears throat> जिनके पास कोई डिग्री नहीं है, जो बिल्कुल पढ़े लिखे नहीं है, उनको लेकर दोस्तों हर दिन वहाँ पे कुछ ना कुछ अपडेट आती रहती है, मीटिंग होती रहती है। कुछ दिन पहले दोस्तों ये खबर आ रही थी कि जिनका साठ साल हो गया है उनको हेल्थ इंश्योरेंस कराना पड़ेगा, जिनमें सबको साल में दो हज़ार कुवैती दिनार देना पड़ेगा, जो कि बहुत ही ज़्यादा था, जिसको लेकर काफ़ी इस पर विरोध किया गया। तो दोस्तों इस पर ये ये बिल को फिलहाल रोक दिया गया। फिर से दोस्तों इस पे वहाँ पे कैबिनेट मीटिंग की गई है और मीटिंग के दौरान दोस्तों ये फैसला लिया गया है कि छः महीने का और भी ग्रेस टाइम दिया जा रहा है, यानी छः महीने के बाद इस पे कोई फैसला लिया जाएगा। क्योंकि साथियों अभी क्या हो रहा है कि अभी अभी कोरोना वायरस को लेकर काफ़ी उलझने में पूरी पूरी कंट्री, पूरा जितनी कैबिनेट मीट सभी जो फैसला लिया जाता है वो फ्लाइट को लेकर ज़्यादातर लिया जा रहा है। तो फिलहाल दोस्तों इसे भी अभी इसे स्थगित कर दिया गया, यानी छः महीने के बाद इस पर कोई फैसला लिया जाएगा कि आपको वहाँ पे रुकने दिया जाएगा या नहीं रुकने दिया जाएगा, या फिर रुकने दिया जाता भी है तो आपको हेल्थ इंश्योरेंस कितना का हर साल करवाना पड़ेगा, इस हिसाब से दोस्तों फैसला लिया जाएगा। तो फिलहाल अभी छः महीना आपके पास टाइम है दोस्तों, छः महीने में आप जो काम करवाना चाहते हैं करवा सकते हैं, जैसे भी आप रुकने का तरीका अपनाना चाहते हैं तो अपना सकते हैं। ये दोस्तों एक तरह का अच्छी खबर है, क्योंकि दोस्तों ये पहले अल्टीमेटम दिया गया था, पर अल्टीमेटम को अब अब वहाँ से हटा दिया गया है। अगली दोस्तों जो आ रही है फ्लाइट को लेकर आ रही, तो साथियों जैसा कि आपको पता है कि इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका, फिलीपींस ये सब रिलिस्ट कंट्री है, यानी बहुत ही ज़्यादा वहाँ पे कोरोना वायरस की केसेस हैं, जिसको वजह से सभी कंट्रियों को बैन किया रखा था, आपको पता होगा। और इंडिया पाकिस्तान के लिए फ्लाइट की बातें ये चल रही थी कि अट्ठारह अगस्त से फ्लाइट को डायरेक्ट फ्लाइट को चालू किया जाएगा, पर दोस्तों केस ज़्यादा बढ़ने के कारण इंडिया पाकिस्तान में इसे फिर से एक्सटेंड कर दिया गया था। उसके बाद फिर से दोस्तों वहाँ पे कैबिनेट मीटिंग हो की गई है आजकल में, जिसमें यह फैसला लिया गया है कि अभी भी कुवैत इंटरनेशनल एयरपोर्ट एयरपोर्ट में Direct flight India, Pakistan, Bangladesh ये सब देशों के लिए अभी नहीं चलाई जाएंगी। इस पे इस पे दोस्तों एक नया एक, एक गाइडलाइंस बनाया जाएगा, एक नया नियम बनाया जाएगा इन सभी छः देशों के लिए, क्योंकि ये सब छः सभी छः देशों में सबसे ज़्यादा कोरोना वायरस के केसेस हैं। ये सब छः ये सब नियम बनाए जाएंगे अलग से, इस पर ये बिल पास किया जाएगा, उसके बाद ही डायरेक्ट फ्लाइट चलाने की अनुमति दी जाएगी। क्योंकि दोस्तों जितनी फ़्लाइटें अभी चलाई जा रही हैं सब वाया होके आ रहा है या फिर स्पेशल जो फ्लाइट है जैसे इंडिया के वंदे भारत वंदे भारत मिशन या फिर जो भी स्पेशल फ्लाइट है दोस्तों वो एयर बबल के तहत ये सब फ्लाइटें अभी चलाई जा रही हैं। तो अभी इस पर कोई फैसला नहीं लिया गया है। अगली दोस्तों जो अपडेट आ रही है वो वफरा से आ रही है। दोस्तों वफरा में वहाँ पे वैक्सीनेशन का काम चल रहा था। वैक्सीनेशन के दौरान दोस्तों इतनी ज़्यादा वहाँ पे भीड़ देखने को मिला है जिसके वजह से वहाँ पे दोस्तों मालूम चला कि बहुत सारे इलीगल लोग वहाँ पे वैक्सीन लेने पहुँच गए थे, जिसके बाद काफ़ी ज़्यादा भीड़ हो गई। बहुत सारे लोग ऐसे थे जो कोई इकामा जिसके पास नहीं था, वीज़ा एक्सपायर था, इस तरह से बहुत सारे लोग थे जिसके पास वहाँ पे काफ़ी गर्दी यानी काफ़ी ज़्यादा भीड़ देखने को मिला है। तो दोस्तों ये कुछ अपडेट थी, कुछ खबर थी जो कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दे, दोस्तों साथ शेयर करें ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते साथ ही।